हलो फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं उमीद करते हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे मज़े में होंगे वेल्कम बैक टू माई चैनल ओडिया कुकिंग विथ यसमीन आज हम इंस्टांट एक चोकलेट पैंकेक बनाएंगे टीचर्स डे स्पेसियल चले स्टार्ट करते हैं कैसे बनता है पहले हमें एक जार ले लेना है तर पे हम ने एसे पीचिस करके एक बनाना कट कर लिया है बना जितना पका हुआ था हो तो वह ले लेना है है और हमने दो अंडे ले लिए उस पे मिलक लिया है न अब हम इस पर मिल्क आड़ कर दिया है अब इस पर हम डालेंगे वैनिला एसेंस शुगर थोड़ा सा डालेंगे सॉल्ट जैसे कि यह टेस्ट को इन्हांस करेंगे तो फिर इस पर हम डालेंगे वह मैदा मैदा हमने चार से पांच टेबल स्पून आमने लिया है जब आगे जरुवत पड़ेगा तो लेंगे हम इस पर डालेंगे चॉकलेट पाउडर तो अब हम इसे सारी चीजों हमने अच्छी तर से मिक्स कर लेना है आंड ब्लेंड कर लेना है देखिए हमारा जो पैनक्यक का जो बेटर है वो अलड़ी तैयार है और कंस्टेंस जो है वो बिल्कुल बराबर है सही है अब इसपे हम एक पाउच जो है इनों का आड़ कर देंगे ये लिए 1 टीस्पून के बराबर का ये पाउडर होता है तो ये पर्फिक्ट होता है फ्लप्पी के लिए तो अब हम गैस का फ्लेम अन कर लेंगे एक प्यान रख देंगे प्यान पे हम क्या करेंगे बटर अड कर देंगे और इसे तो बड़ा से गरम होने देते हैं क्योंकि आफ़ी खुरा घ्रफट फ्रीक श्यज़शा हाँ थैसर केक लीजिंगे से करवा है इसे लीत कुम साहीए देखा हां सब्सक्राइब एक श्रीक है सिता स करेंане तो शीज़ी नरा हमारे इसमारे च्रेद हैं जा बहरा आई जैसे कि यह नीचे से अच्छे तार से कुख हो जाएगा फिर हम इसे पल्टेंगे देखे यह नीचे से कितना अच्छे तार से कुख हो चुका अब इसे हमने पलट लिया है अब इसे जो अनादर साइड है इसे अच्छे तार से कुख कर लेंगे तो इसे बटर आड कर लेंगे इस फिर से कवर कर लेंगे फिर से कुछ सेकंड के लिए छोड़ देंगे अब यह बनके तयार है हमने और भी बना लेना है इसी तरह सेम प्रोसेस पे हमें बनाना है पैन को जिस को लेना है बटर घी ऑईल जिसी भी तरह का आपके पास ऑफिले भुले आपी उच कर सकते हैं एंड इसे सेम प्रोसेस पे हम कुछ पैनकेक्स हम बना लेंगे चलिए देखते हैं लास तक आप बने रहे है वीडियो पसंद आए तो लाइक सेर कमेट और सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए जैसे कि मेरा आने बला नूटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा चलिए देखते रहे हैं और हमारे साथ बने रहे हैं अब हम प्लेट पे सर्फ कर लेंगे इसके ओपर आप चाहे तो अब हनी चॉकलेट सीरप आपको जो पसंद है आप इस पे आड कर लें और इसे आप खा सकते हैं एंजोई कर सकते हैं देखें हमने यहां पे हनी आड कर लिया है और चॉकलेट सीरप भी आड कर लिया है बहुत ही मज़े के बनते हैं और बहुत जल्दी इंस्टांट बनके तैयार हो जाता है आप घर पे ज़रूर ट्राइ करें और मेरे साथ सेयर करें करें पा करें लिया है कर दो कर दो फिर मिलते हैं नेक्स टेसी भी के साथ तिल देना अल्लाह हफीज बबाई टेक क्यार झाल्लाह हवीज बबाई बबाई गजा बदी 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 बजा बदीज़। बदीज़।